हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा पाँचवीं की हिंदी पाठ सात बधाई कार्ड। तो इसका मैंने पहले एक्सप्लेनेशन कर दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है इस लेसन को, ठीक है। बहुत सारे कार्ड बना के मैंने आपको दिखाए थे, अलग अलग तरीके के कार्ड, किस तरीके से आप कार्ड बना सकते हो वो सब मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। आज हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर। चलिए स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए पहले क्या है, पूज्य दादाजी सादर प्रणाम, जन्मदिन की बधाई आपकी आपका प्रिय पोती पोता स्वप्निल मेघा। क्या आया है यहाँ पे? सादर प्रणाम, यहाँ पे आया है पूज्य दादाजी, क्योंकि बड़े हैं इसलिए, ठीक है। और उनको जन्मदिन की बधाई दिया जा रहा है यहाँ पे। और उनका कोई भी हो सकता है, जैसे कि अगर आप लड़की हैं तो लड़की के लिए लिखिए आपकी पोती, या लड़के हैं, लड़का है तो आपका पोता, और फिर अपना नाम लिखना है। चलिए देखते हैं प्रश्न उत्तर। पहला देखिए, कार्ड लिखते समय संबोधन, अभिवादन तथा समापन के संबंध में निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब कार्ड हम लिखते हैं तो बनाते हैं किसी के लिए भी, तो ये ध्यान रखना चाहिए संबोधन, अभिवादन, समापन। संबोधन क्या मतलब किसको लिख रहे हैं, अपने बड़े से, अब हमसे बड़े हैं या छोटे हैं या हमारे हम उम्र हैं। और संबोधन यानी कि उनको क्या संबोधन करना है, पूजनीय, आदरणीय, या क्या कैसे बोलना है उनको। अभिवादन मतलब क्या, उनको अभिवादन करना है यानी कि सादर प्रणाम या चरण स्पर्श, ये सारी चीज़ें। समापन मतलब लास्ट कैसे करना है उसका वो बताना है। तो देखो यहाँ पे संबंध मतलब अपने से बड़ों को, अपने से छोटों को, अपने मित्र सहेली को। अब संबोधन कैसे करेंगे जो अपने से बड़े हैं, तो जैसे पूजनी, जैसे हमने देखा ना पूज्य दादाजी, तो बड़े हैं तो इसलिए बोला पूजनीय, आदरणीय दादाजी, आदरणीय पापा जी, माननीय पापा जी, या फिर इस तरीके से परम पूज्य, इस तरीके से हम लिख सकते हैं जो हमसे बड़े हैं। सादर प्रणाम, उन्हें क्या लिखेंगे, सादर प्रणाम, चरण स्पर्श, नमस्कार। समापन कैसे करेंगे, आपका पुत्र, आज्ञाकारी पुत्र, आपका आज्ञाकारी पुत्र या आपकी आज्ञाकारी पुत्री, ऐसे। जो छोटे हैं उनको अगर पत्र लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे, प्रिय अनुज या प्रिय भाई, प्रिय बहन, ऐसे। चिरंजीवी, आयुष्मान, ऐसे लिखेंगे। चिरंजीवी जो भी आपके भाई का नाम रहेगा वो लिखना है, आयुष्मान लिखना है उन्हें, ठीक है, उनके आगे इस उनका उनके नाम के पहले। प्रसन्न रहो, सुखी रहो, तो यहाँ पे जो अभिवादन लिख रहे हैं, हमने देखा बड़े को अगर लिख रहे हैं तो कैसे सादर प्रणाम, चरण स्पर्श, ऐसे। और यहाँ पे जो है अगर हमसे छोटे हैं तो उनको कैसे लिखेंगे, प्रसन्न रहो, सुखी रहो। और समापन में कैसे, सस्नेह तुम्हारा शुभ चिंतक। तीसरा देखिए, अपने मित्र या सहेली को लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे, संबोधन कैसे करेंगे, बहन, प्रिय बहन, प्रिय सखी, प्रिय मित्र, प्रिय भाई, प्रिय बंधु, ऐसे। उन्हें क्या कहेंगे, नमस्ते, सप्रेम नमस्कार, फिर तुम्हारा भाई, मित्र, तुम्हारा सखी, तुम्हारी सखी, इस तरीके से। देखो यहाँ पे कैसे लिखा है, पूज्य दादाजी सादर प्रणाम। तो यहाँ पे सादर प्रणाम क्या है, ये क्या है, अभिवादन है, ये क्या है, संबोधन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो संबोधन में कैसे लिखना है, अभिवादन में कैसे लिखना है, समापन में कैसे लिखना है, वो याद रखना है। समापन में हमने देखा है यहाँ पे आपकी पुत्री या आपकी पोती जो नाम है वो लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, अगर अपने मित्र या सहेली को लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे? यहाँ पे सम देख रहे हैं कि अभिवादन में नमस्ते, सब प्रेम नमस्कार, तुम्हारा भाई या तुम्हारा मित्र, तुम्हारी सखी, ऐसे। चलिए देखिए प्रश्न उत्तर यहाँ पे देखते हैं। प्रश्न एक, किन अवसरों पर बधाई दी जाती है? उत्तर, विवाह, जन्मदिन, तरक्की आदि अवसरों पर बधाई दी जाती है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, एक वाक्य में लिखना है, ठीक है। पहला देखिए प्रश्न, कार्ड क्यों लिखा गया है? उत्तर है इसका, दादाजी को जन्मदिन की बधाई देने के लिए बधाई कार्ड लिखा गया है। कार्ड किसे लिखा गया है? कार्ड दादाजी को लिखा गया है। कार्ड लिखने वाला कौन है? कार्ड लिखने वाला पोता है या पोती है, कोई भी लिख सकते हैं आप, उसमें दोनों नाम था। कार्ड में किन शब्दों में अभिवादन किया गया है? कार्ड में सादर प्रणाम इन शब्दों में अभिवादन किया गया है। देखना आप कार्ड में लिखा है सादर प्रणाम। प्रश्न पाँच, पाठ में किसका जन्मदिन है? पाठ में दादाजी का जन्मदिन है, लिखा ना जन्मदिन की बधाई। अब यहाँ पे देखिए उचित जोड़ियाँ मिलाए, सही जोड़ियाँ मिलाए, कैसे अब इसका है? तो देखो यहाँ पे पिता, मामा, चाचा, दादा, नाना, यहाँ पे नवासा, नवासी या नतिनी, भतीजा, भतीजी, पोता, पोती, भांजा, भांजी, पुत्र, पुत्री। तो पिता में क्या आएगा? पुत्र, पुत्री। मामा में क्या आएगा? भांजा, भांजी। चाचा में क्या आएगा? भतीजा, भतीजी। दादा में क्या आएगा? पोता, पोती। नाना में क्या आएगा? नवासा, नवासी या नाती, नतनी। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे उत्तर यहाँ पे है। पहला का पुत्र पुत्री, दूसरे का भांजा भांजी, इस तरीके से आंसर दिया है। तीसरा देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिंग बदलिए। बेटा का क्या होगा? बेटी। भांजा का भांजी, भतीजा का भतीजी, पोता का पोती, नवासा का नवासा या नाती का क्या होगा? नवासी या नतिनी। यहाँ पे देखिए उत्तर है, ये इसका उत्तर है। तो यहाँ पे देख लीजिए बच्चों, इसके पहले मैंने अच्छे से बताया है कार्ड कैसे बनाना है, ठीक है, तो एक्सप्लेन किया हुआ था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लेना या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लेना। आपको सारा E V S one, E V S two, English, Hindi सब मिल जाएगा अलग अलग प्लेलिस्ट में, ठीक है। और वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दिए, मतलब सारे वीडियो आप शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी हेल्प मिल जाए, ठीक है। जब आप देखते हो तो आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दिया करो, उनको भी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है।